भावुक हुए जस्ट रीत बुम्रह फोटो शेर कर कहा जल्द जबरदस्त वापसी करूंगा चोट के कारण दक्षन अफ्रिका के खिलाफ आगामी टेस्ट सी रीच से बाहर हुए टीम इंडिया के तेज गेंद बाज जस्ट रीत बुम्रह ने ट्वीट कर अपने फैंस को शांदार वापसी का भरोसा दिलाया है बुम्रह ने कहा है कि वह चोट से उबर कर दोगुनी मजबूती के साथ मैदान पर वापसी करेंगे और सारे नुकसान की भरपाई करने की कोशिश करेंगे मंगलवार को BCCI ने जानकारी दी थी की बुम्रह को रूटीन रेडियो लॉजिकल स्क्रीनिंग के दोरान उनकी लोवर बैक में मामूली सी चोट का पता लगा था इसके चलते उन्हें आगामी टेस्ट सी रीच से बाहर बैठना पड़ा है बुम्रह का पूरी सी रीच से बाहर होडाना टीम इंडिया के लिए किसी जट्के से कम नहीं है हाला कि चैन करताओं ने उनकी जगह उमेश यादा को टीम में जगह दी है बुम्रह को चोट की खबर के बाद उनके फैंस ने सोशल मीडिया वेबसाइट टेवर्टर पर उनके जल्द ठीक होने की काम ना की बुधवार को इस तेज गेंदबाज ने अपने फैंस से मिल रही दुआओं के प्रती ट्वीट कर आभार जटाया बुम्रह ने अपने ट्वीट में लिखा जहां तक जस ट्रीत बुम्रह का सवाल है तो उनकी चोट को इसलिए भी गंभीरता से लेना जरूरी है क्यूंकि वो बेहद ही कम समय में टीम इंडिया के सबसे अहम खिलाडी बन चुके हैं और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में उनके बिना चैंपियन बनना भारतिय टीम के लिए बेहद मुश्किल हो सकता है वैसे किसी एथलीट को इस चोट से उबरने के लिए कई बार दो महीने से लेकर छे महीने तक का वक्त भी लगडाता है अस्ट्रेलिया इतेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क समेत कई क्रिकेटर इस से पीड़त रह चुके हैं भारतिय पेसर वरोन एरोन भी स्ट्रेस प्रैक्चर के शिकार हो चुके हैं भारत और दक्षिन अफरीका के बीच पहला टेस्ट 2-6 अक्टूबर के बीच च्वेशा खपटनम में खेला जाएगा 10-14 अक्टूबर के बीच दूसरा टेस्ट उने और तीसरा और आखिरी टेस्ट 19-23 अक्टूबर के बीच राची में खेला जाएगा